मैंने आपसे बोला था कि 24 मई शुक्रवार मैं बहरीन पहुंचूंगा। वेन्यू फिक्स हो गया है। वेन्यू है होटल रामी ग्रैंड, सीफ मॉल के ऑपोजिट है। साढ़े चार बजे मिल रहे हैं। अगर आप मुझे मिलना चाहें तो नीचे दिए WhatsApp नंबर से हमें संपर्क करें या ईमेल में मेल भेजें, मेरी टीम आपसे बात करेगा। नमस्कार, फिर paisa bolta hai में आपका स्वागत है। मैं AnandSrinivasan. आज मार्केट पहले नीचे आया, उसके बाद बैंक को, बैंक निफ्टी को ऊपर उठाया। अभी अड़सठ पॉइंट ऊपर है मार्केट। मार्केट को सब कोशिश कर रहे हैं डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशनल इन्वेस्टर्स को, इन्वेस्टर्स साहब को खुश रखने के लिए मार्केट को ऊपर रख रहे हैं। कितने दिन के लिए ये ऊपर रहेगा इसके बारे में हम पता नहीं पता नहीं, लेकिन ओवरऑल ट्रेंड मार्केट का बहुत वीक है। गोल्ड छः हज़ार छः सौ नब्बे रुपया पे है, पैंतीस रुपया नीचे आए हैं। तो आज पहले मैं सोने के बारे में बोलूँगा। सोना का दाम अगर हम दाके देखें, अगर हम देखें तो एक, तीन, पाँच और सात साल में निफ्टी को बीट कर दिया है। से निफ्टी से ज़्यादा रिटर्न मिल रहा है। अगर आप सात साल की कंसिडरेशन करते हो, निफ्टी को उसने मैच कर दिया है। ये एक रिपोर्ट इकोनॉमिक टाइम्स में आया है, इसको मैं साइड में डालूंगा। तो पिछले पाँच साल में गोल्ड ने, सोने ने अठारह परसेंट सी ए जी आर किए दिया है। तो ग्लोबल ट्रेंड्स ये हैं कि सेंट्रल बैंक्स हैं, China, India, Russia, South Africa, France, Indonesia, Turkey, सब गोल्ड खरीद रहे हैं। इसके कारण गोल्ड की सप्लाई मार्केट में कम होती जा रही है। चाइना और रूस यूएस ट्रेजरी को बेच रहे हैं, तो इसको यील्ड को बहुत ज़्यादा रखती है। अमेरिका और यूरोप क्वांटिटेटिव ईसिंग कारण के कारण अपने करेंसी को की डेट बेच रहे हैं, इससे करेंसी डीबेस हो रही है। जब जब फाइनेंशियल क्राइसिस हुआ है तो गोल्ड का रेट बढ़ा है, इकहत्तर सन इकहत्तर, अठहत्तर, दो सौ चार और दो सौ उन्नीस। तो अगले पंद्रह, अठारह, चौबीस महीने में जब अमेरिका रेट काटेगी तब भी गोल्ड ऊपर जाएगा। तो गोल्ड का हिस्टोरिक परफॉर्मेंस अगले दो साल के लिए भी बरकरार रखेगा। अगर आपके पास 200 ग्राम नहीं है, आप जल्दी से 200 ग्राम अक्यूमुलेट करने की कोशिश करें। ये थी आज गोल्ड के बारे में बातचीत। आज आदित्य बिरला कैपिटल का रिजल्ट आया और आदित्य बिरला का कैपिटल का रिजल्ट बहुत उम्दा था। उनका नेट प्रॉफिट डबल हो गया, एक सौ एक हज़ार दो सौ पैंतालीस करोड़ हो गया है। जब से हमने इसको रिकमेंड किया लगभग दुगना हो गया स्टॉक। दो हज़ार अभी करंट मार्केट प्राइस दो सौ इक्कीस रुपया है, हाई टू फोर्टी फोर है, लो वन फिफ्टी फाइव है, पी ई सेवनटीन पॉइंट टू है, लेकिन हमको बुक वैल्यू देखना पड़ता है, बुक वैल्यू 2.16 है। तो इस प्रॉफिट को एक आईसीआईसीआई से नया मैनेजिंग डायरेक्टर लाया, उन्होंने बैंक को क्लीन अप किया, लेंडिंग प्रैक्टिसेस को क्लीन अप किया, नेट इंक्रीमेंट नेट इनकम को 25% इंक्रीज किया और जो ए यू एम है वो लगभग 21% इंक्रीज किया लाइफ इंश्योरेंस, हेल्थ इंश्योरेंस और ए एम सी में। इन सब के कारण ये रिजल्ट बहुत बेहतरीन था और अभी भी इस स्टॉक में थोड़ा अपसाइड है। तो 221 से जब मार्केट नीचे आएगा आप इसको कंसिडर कर सकते हो, 2-3 साल में और बेटर परफॉर्मेंस दे सकती है। हीरो मोटर कॉर्प ने पहले बार चार सौ पाँच हज़ार के ऊपर चला गया प्राइस, मार्केट कैप एक लाख करोड़ के ऊपर हो गई है और ये 52 वीक हाई ऑल टाइम हाई के पास है। पीबी रेशियो 26.1 है, बुक वैल्यू 885 है। तो प्रमोटर के पास चौंतीस आशारिया आठ परसेंट स्टेक है, एफ आई एस के पास 28.9, डी आई एस के पास 27.8 और पब्लिक के पास 8.5 है। ये भी न्यूज़ है कि हीरो मोटर्स ने ओ एन डी सी नेटवर्क में ज्वाइन किया है, तो उनको जो हीरो जेन्युइन पार्ट्स हैं उनको डिजिटली ये मिलेगा। ये कारण नहीं है मार्केट में इसका दाम बढ़ने का। मार्केट का दाम इसलिए बढ़ रहा है कि क्योंकि फाइनली रूरल मार्केट में कुछ डिमांड आ रही है। तीन बड़े कंपनियां हैं जो इन भारत में हैं, बजाज, टीवीएस और हीरो। इसमें हीरो का पेनेट्रेशन रूरल मार्केट में बहुत अच्छा है क्योंकि रूरल मार्केट में डिमांड ऊपर जा रही है, हीरो का दाम इतना बढ़ गया है। यही है हीरो के बारे में न्यूज़ है। और आदित्य बिरला कैपिटल में, आदित्य बिरला ग्रुप में दूसरा एक बड़ा न्यूज़ है, वो अपनी हिंडाल्को की सब्सिडरी को लिस्ट कर रहे हैं, उसका नाम है नोवालिस। इसमें 1.2 बिलियन डॉलर्स रेज करने की बात कर रहे हैं। इस 10,000 करोड़ इस ग्रुप के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस पैसा से वो ज्वेलरी बिजनेस और पेंट बिजनेस में इन्वेस्टमेंट होगा और इस बिजनेस को बढ़ाएंगे। तो यही न्यूज़ है इसके आदित्य बिरला ग्रुप के बारे में। वेदांता बहुत कठिन समय से गूंज जूझ रहा है। अभी वो पिछले हफ्ते, पिछले महीने उन्होंने एक non convertible debenture bond issue डाली थी। अभी एक फॉलो ऑन इश्यू करके 300 मिलियन डॉलर्स रेज करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन अगर कुछ प्रॉब्लम सॉल्व होना है तो वेदांता को अपने कोर असेट्स में एक को बेचना पड़ेगा, नहीं तो लोन प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा। ब्लैकस्टोन ने अबू धाबी इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी और जीआईसी सिंगापुर से मिलकर, तीनों ने मिलकर हल्दीराम के लिए एक नॉन बाइंडिंग ऑफर किया है। कंपनी को लगभग साढ़े आठ बिलियन डॉलर वैल्यू किया है, लगभग सत्तर हज़ार करोड़ का वैल्यूएशन है। इस कंपनी में 74 या 76 परसेंट खरीदने की बात कर रही हैं। ये नागपुर और दिल्ली की ब्रांचेस, दो अग्रवाल ब्रांचेस थी फैमिली की, दोनों ने एनसीएलटी और कंपटीशन कमीशन ऑफ इंडिया से प्लान करके उन्होंने मर्ज कर दी। इसमें दिल्ली ब्रांच के पास फिफ्टी पचपन परसेंट की स्टेक और नागपुर के पास पैंतालीस परसेंट स्टेक है। सेवेंटी सिक्स परसेंट स्टेक बेचने की बात कर रहे हैं, लगभग छः बिलियन डॉलर उनको मिलेगा। ये कंपनी पंद्रह लगभग चौदह हज़ार पाँच सौ करोड़ की टर्नओवर की है और जो एबिटा मार्जिन है उनका दो हज़ार तीन सौ करोड़ से लेकर दो हज़ार पाँच सौ करोड़ है। तो इंडिया की जो snacks and savoury business market है वो बहत्तर हज़ार आठ सौ करोड़ रुपया है और जा और ये अनुमान लगते हैं एक आशारिया दो लाख करोड़ का हिसाब नंबर पहुंच जाएगा। सो 1.2 ट्रिलियन रुपीस तक पहुंच गई जाएगा 2025 तक। तो इस मार्केट में एंट्री मारने के लिए ये पीई फंड्स कोशिश कर रहे हैं। ये सबसे बड़ा पीई पीई इन्वेस्ट भारत में होगा। क्यूपिड ये पहले बार सौ रुपया के नीचे गया है, निन्यानवे रुपये पे ट्रेड हो रहा था और नीचे जाने का आशंका चांसेस है। जब हमने इसकी एग्जिट कॉल कंसिडर करने के लिए आपको बोला, उधर से लगभग पंद्रह परसेंट नीचे गिर चुकी है स्टॉक और बीस तीस परसेंट नीचे आ सकती है। श्रीराम फाइनेंस ने अपने हाउसिंग लोन बिजनेस को बेचने की डिसीजन निर्णय ले ली है। वो वानबर्ग पिनकस को सब चार हज़ार छः सौ तीस करोड़ में अपना स्टेक बेच रही है। वैलिएंट नाम का एक कंपनी है, उनको वो भी अपना स्टेक स्टेक होल्डर्स बेचने, वो भी अपना स्टेक्स बेच रहे हैं। ये controlling stake Shriram finance limited के पास है, उनको ये पैसा मिल जाएगा। इस ट्रांजैक्शन से वैलिएंट भी इस स्टॉक को, अपने स्टॉक को बेच रहे हैं। श्रीराम फाइनेंस की शेयर्स लगभग दो हज़ार तीन सौ पाँच रुपया में ट्रेड हो रही थी, 1.67 परसेंट डाउन हो चुकी है।
तो ये भी न्यूज़ आ जा रही है। जोमेटो ने प्लेटफॉर्म फीस की बदौलत अपने एक छोटा सा प्रॉफिट डिक्लेयर की है पूरे साल में, लेकिन ब्लिंकिट और हाइपर स्टोर उनकी जो short short immediate delivery stores है, उसकी ऑडिटर बैटली बॉय ने रिज़ाइन कर ली है। किसके इसका रीज़न क्यों, इसके बारे में कोई टिप्पणी अभी तक फाउंडर्स ने नहीं की है। मेरे ख्याल से इसे ऐसे कंपनियों को अवॉइड करना ही बेहतर है। आज के लिए इतना ही, लेकिन जब जब मार्केट सौ पॉइंट नीचे आती है, आप चौकन्ना रहें और जो कुछ ऐड करें। अगर आपके पास 200 ग्राम की सोना नहीं है, सोना खरीदते रहें, अगले अठारह महीने भी निफ्टी को वो बीट करेगा। आज के लिए इतना ही। आपने इस पॉडकास्ट को सुना, इसके लिए मैं आपका आभारी हूँ। हो सके तो इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल नोटिफिकेशन दबाएं और इस वीडियो को अपने दोस्त और रिश्तेदार के पास भेजें। नमस्कार, धन्यवाद, जय हिंद।